So hello friends, good evening. आप सभी का Nursing Education के इस ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं एच आर चौधरी आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपके लिए एक बेहतरीन और बड़ी भर्ती जो कि 2022 की खुशखबरी नर्सिंग वालों के लिए फाइनली ले आ गया हूं। और इस बड़ी भर्ती के लिए इस वीडियो को Like👍 करें और साथ ही साथ दोस्तों अगर चैनल पर आप नए हैं तो यार सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपकी जो Nursing Education परिवार है वो और भी आगे बढ़े और हमें मोटिवेशन मिलता रहे। दोस्तों आज की जो बड़ी भर्ती है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की, दोस्तों 4000 पोस्ट हैं वो फाइनली आ चुकी हैं। बिल्कुल ऑफिशियली Notification लेकर आया हूं आपके सामने। आज की जो डेट है 7 जनवरी 2022 को दोस्तों फाइनली जो Notification है वो जारी हो चुका है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं भर्ती की पूरी जानकारी। उससे पहले अगर आप चैनल पर दोस्तों नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को Share करें। दोस्तों चलिए, the National Health Mission NHM Uttar Pradesh invite online application for the post of community health officer under जो आयुष्मान भारत स्कीम है उसके अंतर्गत ये लोग जो है यूपी CHO की भर्ती निकाल लेके आए हैं। और यहाँ पर एनएचएम यूपी की ओर से इसकी वेबसाइट हम बात करते हैं दोस्तों, तो वो है W W dot U P N R H M dot government dot in. तो एक बड़ी भर्ती है, इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं सारी जानकारी वीडियो के अंत तक बने रहें, आपको मिलेगी। और एक इन्फॉर्मेशन, आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो ये पीडीएफ है दोस्तों, टेलीग्राम पर मिलेगी, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उस पर आपको मिल जाएगा, ताकि आपको जो है कोई कहीं भी जाना ना पड़े। पीडीएफ आप आराम से इजीली आप कंप्लीटली पढ़ सकते हैं। दोस्तों पोस्टों की संख्या बहुत सारी है, मतलब 4000 पोस्ट यहाँ पर रहने वाली हैं। अब यहाँ पर कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, एसेंशियल क्वालिफिकेशन दोस्तों क्या रहने वाली है तो उसके बारे में बात करते हैं। तो candidate who have complete BSc nursing with integrated curriculum of certificate in community health for nurses CCHN जो कंप्लीट होना चाहिए, और उसके साथ पोस्ट बेसिक नर्सिंग की है उसके साथ में भी आपने यदि integrated curriculum of certificate in community health for nurses CCHN from academic year twenty twenty दो हज़ार बीस में, और या फिर onward from an Indian nursing council या फिर state nursing council recognise university और university will be eligible to apply. दोस्तों ये सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं इंडियन नर्सिंग काउंसिल से, यदि आपने ऑथराइज्ड संस्थान से किया है या फिर स्टेट नर्सिंग काउंसिल से आपने किया है, यदि बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक नर्सिंग, इन दोनों के साथ इंटीग्रेटेड, मतलब कि दोनों के साथ में जो सीसीएस है दो हज़ार बीस के बैच से है, उन सभी लोग ये वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपने जीएनएम किया है उसके बाद में आपने जो है ब्रिज कोर्स किया है CHO का, जो है बीपीसीसीएन, वो आपने कहीं से भी किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। ये एक बड़ी अपडेट है। अब दोस्तों थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा, आप इजीली समझ सकते हैं कि registration registered as nurse and midwife in UP nurses and midwife council in case registration certificate is not available.
Not available candidate have to annex copy of registration slip duly self attested with the application form. मतलब यदि पास आपके पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जो है कॉपी है वो रजिस्ट्रेशन स्लिप है उसकी जो है सेल्फ अटेस्टेड करके एप्लीकेशन फॉर्म में डाल सकते हैं। अब नोट दे रखा है, नोट का मतलब क्या है इसमें देख लेते हैं। The candidate shall submit the registration certificate within three month, मतलब तीन महीनों के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको देना होगा। और date of issue issuance of appointment letter, the appointment of the candidate is subject to uh, registration with UP Nursing Midwife Council. In case he and she unable to register in the uh, given timeline his her appointment stand. मतलब इसका मतलब यह है कि आप तीन महीनों के अंदर अंदर आपको यूपी नर्सेज का जो है काउंसिल का रजिस्ट्रेशन है वो आप दे सकते हैं। तो मतलब कि यहाँ पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आप आफ्टर जो सिलेक्शन के बाद अपॉइंटमेंट लेटर है उसके तीन महीने के अंदर अंदर इन्होंने बोला है कि वो जो है आपका रजिस्ट्रेशन है वो होना चाहिए। अब दोस्तों हम सैलरी की बात करें तो बीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्लस आपको पंद्रह हज़ार इंसेंटिव के रूप में मिलने वाला है। तो सैलरी भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, बट यहाँ पर राजस्थान की बजाय या फिर और जगह पच्चीस हज़ार मिलता है, उसकी जगह यहाँ पर बीस हज़ार रुपये पाँच सौ रुपये मिलने वाले हैं। अब दोस्तों बात करें सिक्योरिटी बॉन्ड है वो दो पॉइंट पचास लाख का है। और दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे आपकी ज्वाइनिंग है सब हेल्थ सेंटर पर होगी और इसकी जो लास्ट डेट है आ, वगैरह वो सारी इन्फॉर्मेशन अभी इसमें नहीं दे रखी है, तो इसका एक अलग से मैं आपको बता देता हूँ कि लास्ट डेट क्या होगी, तो वो नेक्स्ट वीडियो में आ जाएगी। तो वीडियो का इंतज़ार करिए और ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। और चैनल पर दोस्तों आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को अवश्य ज्वाइन करें। Thank you so much.